Hello everyone, मैं दीपाप का स्वागत करती हूँ अपने चनल बाग बगीजा पैशन और क्रियेशन में जहां हम बात करते हैं पेड़ पोधों की और किसी क्रियेटिविटी की आज का वीडियो समर के लिए बहुत बहुत स्पेशल होने वाला है तो बिल्कुल भी इसको मिस्स मत कीजेगा और बिना स्किप किये वीडियो को पूरा दिखिएगा अगर आप मेरे चैनल पंड नहीं है और पहली बात मेरी वीडियो देख रही है तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं को वीडियो लिका रहा हूं तो आप उसे मिस्स मत कीजेगा आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही खुबसत से प्लांट की बेसिकली एक बूश होता है जिसे हम बोलते हैं टेंटू फाइव और पॉर्चलिका बहुत ही खुबसत कई कलर के फ्लार इसमें मिलते हैं देसी हाइबर दोनों तरकी वराइटी मिलती हैं फूल के साइज भ भी अवलेबल हो जाएगा जो छोटे सी पॉलोतिन बैग में लबभी सुबह का आपको मिल जाता है और पूरी गर्मिया भर खुब सुन्दर फ्लारिंग करता रहता है बिल्कुल भी बहुत ज़्यादा खरचिला वाला प्लांट नहीं है अराम से आप इसको एक बार लगा तक यह आने वाले समर में और इस टाइम पर यह बहुत अच्छी सी फ्लारिंग कर सकें क्योंकि अभी तक मैंने इसको तियार रही किया था तो अभी यह सही टाइम है इसको फटाफर से तियार कर लेती हूं दो से तीन दिन में ही इसकी कटिंग इजली चल जाती है तो यह ए बहुत सारे कलर के जो प्लांटर में लगा के छोड़ दिये थे क्योंकि अभी इसमें प्लारिंग स्टार्ट नहीं हुए तो मुझे नहीं पता कि कौन-कौन से कलर्स के हैं तो मैं इस वाले जो प्लांटर है मेरा यह मैं इसमें से अच्छी खासी कटिंग निकाल लेती हूं इससे दो फायदे होंगे एक तो नहीं प्लांटर तयार हो जाएंगे दूसर जो यह वाला प्लांटर है इसमें भी नहीं नहीं स्टैम्स निकलेंगी जिसमें नहीं बढ़ साएंगी तो इस तरह से मैं इसको दो तिन प्लांटर में लगा लूँगी और यह बहुत ही प्लांटर को अगर मैं बात करूं कि धूप की कितनी रिकॉर्मेंट होती है तो जितनी ज़्यादस को दूप मिलते है उतना ही अच्छा कलिया प्रोड्यूस करता है तो अगर आपके पास यह प्लांट नहीं है तो आप किसी से भी कटिंग लेकर भी इसके प्लांटर तियार कर सकते हैं आप एक बार एक कटिंग ले आएंगे तो इससरा न है हो जाते हैं यह बहुत सारे कटिंग्स स्य त्यार हो जाने वाला आप चाहे तो एक ब्लान्टर में एक तरह की क bronze कर लगा अगर मैं बात करूं इसकी कटिंग के लिए अमयाना नहीं है तो इसके लिए कुछ भी स्पेशल नहीं करना होता मेरे पास जो खाली प्लाटब पड़े होते हैं जैसे मिल्टी होती वैसे में ही लग जाती है इसमें बहुत जादा कुछ ज़र्द में और यह ज़स्किन देखि नहीं होती है तो मेरे पास जो नॉर्मल प्लांटर में मिटी पड़ी थी मैं उसी में इसको लगा रही हूं बस नीचे से एक इंच की स्की मैं जो लीव से वो हटा लूँगी और अराम से लगा दूँगी और कुछ भी नहीं करना होता और आप देखिएगा तीन जा दिन जान लग जाते हैं बाकी इसके लावा और मेरे मेरे पास इसका कोई भी इशू नहीं है बड़े ही आराम से जाती है दो दिन बाद ही इसकी नई ग्रोथ नजर आ जाती है जाती है तो देखा आपने इसको लगाना कितना आसान है और बाद में इसको वाटरिंग कर दीजिए बहुत ही अच्छे से आपके फ्री में कई सारे प्लांटर तैयार हो जाएंगे इसकी कटिंग कहीं भी मिले तो बिल्कुर में छोड़िएगा एक दो कटिंग ज़रूर लगाना भी बहुत आसान है इसकी मैंटनेंस का भी कोई खर्चा नहीं है बड़े है आराम से इसको महीने में एक बार आप खात पानी देजिए उससे कोई दिक्कत नहीं होगी तो इस तरह से अपने डेरो प्लांटर स्तियार करते रही है वीडियो अच्छा लगा है तो उस कर ले जिसका लिंग मैंने दे दिया है और इसी तरह से गार्णिंग करते रहें खुश रहें मुस्कुराते रहें और मेरे चैनल को देखते रहें